So hello everyone, welcome back to our channel. तो this is Saturn Capital. तो चलिए इस वीडियो में हम बात करेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज, तो कैसे आपको पता चले कि कौन सा SECTOR अभी के समय में ग्रोइंग है, बूमिंग है, किसमें हम पैसा लगा सकते हैं, चाहे वो म्यूचुअल फंड हो, चाहे वो एसआईपी हो, चाहे वो stocks हो। तो ये कैसे पता लगे, क्योंकि बहुत सारे आप लोगों को आपने सुना होगा कि अभी तो IT का बूम आने वाला है, अभी तो मेटल का बूम आने वाला है, अभी तो पीएसयू बैंक्स के बूम आने वाले हैं। तो ये कैसे आपको कैसे पता चलेगा, तो इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे ताकि आप राइट समय पे पोजीशन बना सकें। सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा डिस्क्लेमर, ये वीडियो एजुकेशनल पर्पस के लिए है, मोटो है आपको सिखाना। तो चलिए सबसे पहले आपको आ जाना अपने ट्रेडिंग व्यू पे। तो ये आप जो मेरे सामने देख रहे हैं ये ट्रेडिंग व्यू है और यहाँ पे मैंने आ, आपके लिए बना के रखा है ये SECTOR इंडाइसेस का एक वॉच लिस्ट। तो आपको ये एक वॉच लिस्ट बना लेना है। अब यहाँ देखिएगा आप, तो ये वॉच लिस्ट में ये सारे हैं इंडाइसेस जो SECTOR वाइज हैं। सो आप देखो ये पीएसयू बैंक के इंडाइसेस हैं, ये मीडिया का है, ये मेटल का है, ये एनर्जी का है हमारे पास, ये निफ्टी 50 के stocks हैं, रियल्टी यानी रियल एस्टेट के हैं, इंफ्रा के सारे इंफ्रा के एक इंडाइसेस हैं कि अगर ये बढ़ रहा है तो समझ में आता है इंफ्रा बढ़ रहा है, पीएसयू stocks के हैं, ऑटो इंडस्ट्रीज का है, निफ्टी के 100 stocks कैसे परफॉर्म कर रहे हैं उसका इंडाइसेस है, सर्विस का इंडाइसेस है, निफ्टी IT कैसे परफॉर्म कर रही है उसका इंडाइसेस है। तो ये सारे इंडाइसेस आपको अपने वॉच लिस्ट में एक बार ऐड कर लेना है। आ, आपका जो आ, अभी छुट्टी चल रहा होगा, आज भी छुट्टी चल रहा होगा, तो आप बैठ के ये काम कर लीजिए। ये प्राइवेट बैंक का हो गया, ये F M, F M C जी का इंडाइसेस है आपके सामने, और ये रहा सर्विस का। अब ये इंडाइसेस होता क्या है ये जान, जान लीजिए। पीएसयू बैंक अगर मैं बोल रहा हूं तो ये समझ जाओ इंडिया में जितने पीएसयू बैंक्स हैं उनका कॉम्बिनेशन करके एक इंडाइसेस बनाया गया। जैसे निफ्टी 50 आप देखो कि इसमें इंडिया की टॉप 50 कंपनी है, तो निफ्टी 50 अगर बढ़ रहा है यानी 50 कंपनीज में ग्रोथ आ रहा है, तो ये पूरी कंपनियों का झुंड एक समूह है जिसको इंडाइसेस बोला जाता है। मीडिया, इसमें सारे मीडिया रिलेटेड stocks आपको मिलेंगे। तो मीडिया रिलेटेड stocks, अगर ये निफ्टी मीडिया बढ़ रहा है तो यानी मीडिया के सारे stocks भाग रहे होंगे। निफ्टी मेटल यानी इसमें इंडिया में जितने मेटल इंडस्ट्री है उनके सबका मिलाकर कंपनी ये इंडाइसेस बनाया गया है। इंडिया में जितने एनर्जी से रिलेटेड कंपनीज हैं उनका एक इंडाइसेस है। इंडिया में जो 50 कंपनियां हैं उनको मिलाकर उनका एक एवरेज प्राइस का है, ये निफ्टी 50 है। रियल एस्टेट के जितने कंपनियां हैं उनका मिलाकर इनका है। अगर ये बढ़ रहा है तो यानी समझिए रियल एस्टेट बढ़ रहा है। तो ये इंडाइसेस आपको अपने वॉच लिस्ट में ऐड कर लेना है। अब इस पे वर्क कैसे करना है, किस तरीके से पता करेंगे कि आ, ये SECTOR बूम है, बूम कर रहा है, तो कोई आपको लगा लेना है यहाँ पे हमारा 3 इंडिकेटर स्ट्रेटेजी जो कि हम ऑलरेडी वीडियो में डिस्कस करते हैं। अब यहां देखो, यहां हमने लगा लिया।
अब हम जो कि ट्रेडिंग व्यू में आप दो इंडिकेटर से ज्यादा नहीं लगा सकते, तो हमने इसको दो, अ, अ, पार्ट में यहाँ डिवाइड कर दिया। यहाँ पे हमने मूविंग एवरेज लगा लिए जो हमारे हैं 20 मूविंग एवरेज, 50 मूविंग एवरेज, ये स्टॉकिस्टिक आरएसआई हो गया, ये आरएसआई हो गया, और ये पिछले 100 दिन 100 कैंडल का ये ट्रेंड हो गया जो हमने लगाया है, ताकि आपको जानने के लिए आसानी हो जाएगा। तो ये सारी चीजें पे आप इसको सेट कर लीजिएगा। अब यहाँ देखिए, यहाँ आते हैं हम और ये हमारा SECTOR INDICES है। तो अब हम देखते हैं कि पीएसयू बैंक का क्या हाल है, अभी अभी कैसा चल रहा है पीएसयू बैंक के SECTOR। तो यहाँ आइए, तो पहला हमारा आ गया पीएसयू बैंक का SECTOR। तो आप ये देखो पीएसयू बैंक का SECTOR, अगर हम वीकली एनालिसिस कर रहे हैं तो दोनों हमारा वीक पे है। अब वीकली एनालिसिस देखो, सो पहला देखो इनका ट्रेंड क्या है, क्योंकि trend is always friend. Trend के बियॉन्ड हमें ट्रेड कभी नहीं करना है, ट्रेंड आपका फ्रेंड है, तो ट्रेंड पे ध्यान दो। तो ये पिछले 100 हफ्तों का ट्रेंड है, देखो 100 हफ्तों का ट्रेंड ऊपर पॉजिटिव की तरफ चल रहा है। ये इनका सपोर्ट होता है, ये रेजिस्टेंस, देखो रेजिस्टेंस पे गया, फिर सपोर्ट पे आया, फिर ऊपर उठा, और ये बीच का एक छोटा सा रेजिस्टेंस है, ये भी एक बीच का छोटा सा रेजिस्टेंस है, यहाँ से भी आया, सपोर्ट पे आया, फिर इस रेजिस्टेंस पे, छोटे वाले रेजिस्टेंस पे आया, फिर इसको छोटे वाले को क्रॉस किया, ये इनका 100 वीक का जो ऊपर का ट्रेंड रेजिस्टेंस है उसको टच करके फिर नीचे आया, फिर ये अभी कहाँ देख रहे हो, ये अपने रेजिस्टेंस पे चल रहा है। तो हो सकता है यहाँ से एक करेक्शन है और नीचे की तरफ आए वीकली में, ठीक है। अगर हमें पोजीशन बनाना था तो हमें पोजीशन कहाँ बनाना था, हमें पोजीशन जो हमारी थ्री इंडिकेटर स्ट्रेटेजी कह रही है उसके अकॉर्डिंग हम कहाँ पे पोजीशन बनाते कि हम इसमें प्रॉफिटेबल होते। तो देखो, तो पहला क्या कहता है, 20 मूविंग एवरेज ऊपर होना चाहिए, 50 मूविंग एवरेज नीचे होना चाहिए, पहला कंडीशन मैच। दूसरा स्टॉकिस्टिक आरएसआई 20 से 80 की तरफ जाता हो, हो, होना चाहिए, तो ये दूसरा कंडीशन हो गया। और तीसरा कंडीशन जो कहता है वो कहता है आरएसआई 50 के ऊपर होना चाहिए। तो हम यहाँ कहीं पोजीशन बनाए होते, अगर हमारी स्ट्रैटेजी अगर आपने समझा होगा तो लगभग यहाँ कहीं हमारी पोजीशन बनी होती 28 नवंबर 2023 को, जब यहाँ पे चल रहा था पीएसयू बैंक 5182। 28 नवंबर लगभग यहाँ, 28 नवंबर यहाँ, तो यहाँ अगर आप देखोगे तो मूविंग एवरेज यहाँ भी ऊपर 50 नीचे, और यहाँ स्टॉक से 20 से 80 की तरफ, और आरएसआई 50 को क्रॉस करता हुआ, तो यहाँ कहीं मिलता और हम यहाँ से कितने परसेंट का गेन एक्सपेक्ट कर रहे थे अगर हमने यहाँ पोजीशन बनाया होता तो यहां से लेकर यहां तक लगभग 20% हमने गेन कर लिया होता 8 हफ्तों में, अगर हमने ये पोजीशन बनाया होता पीएसयू बैंक में। तो, तो इस तरीके से आपका एनालिसिस करना। तो अब आप देखो अभी अभी करना क्या है इस पीएसयू बैंक में, तो अभी देखो ये अपने ऑल टाइम हाई पे है, और यहाँ देखो स्टॉकिस्टिक आरएसआई 80 से ऊप-, 80 से ऊपर है, स्टॉकिस्टिक आरएसआई 80 से ऊपर है, तो आपको करना क्या है, आपको इंतजार करना है कि दोबारा इस तरीके से फॉर्मेशन बने, हमारी स्ट्रैटेजी बने, तो हम इसमें पोजीशन बनाएंगे। फिलहाल के लिए आपको इसमें कुछ नहीं करना है, आपको आराम से इंतजार करना है इन सारी चीजों में। तो अब ये एक, एक SECTOR हो गया। अब देखिए दूसरा SECTOR हम करते हैं IT का। देखते हैं आईटी, आईटी कैसा परफॉर्म कर रहा है। सारे लोग बोल रहे हैं आईटी का बूम है, आईटी का बूम है, तो आपको कैसे पता चलता है कि आईटी का बूम है? तो यहाँ आ जाइए, यहाँ लगा लेते हैं हम आईटी, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। अब आईटी कब लेने लायक था, अब आप देखेंगे तो लगभग ये जो फॉर्मेशन बन रहा था 20 मूविंग, स्टॉकिस्टिक आरएसआई यहाँ 80 से ऊपर, आरएसआई 50 को क्रॉस करता हुआ, और लगभग हमारा 50 मूविंग एवरेज, 20 मूविंग एवरेज ऊपर, 50 नीचे, तो यहाँ कहीं हमारा पास पोजीशन बन रहा था लेने के लिए। सो ये था 13 नवंबर 2023 को। अगर हम पोजीशन अगर बनाते तो अभी तक हमारे पास होता 20% का गेन इसमें भी होता अभी तक वीकली बेसिस में, और 10 वीक लग जाते हैं आपको इस गेन को हासिल करने के लिए। तो ये हो गया हमारे पास निफ्टी आईटी। अब ये पिछले 100 वीक का रेजिस्टेंस है। तो अब देख, अब क्वेश्चन ये आता है कि क्या इसमें अभी पोजीशन बनाना है, ये क्या वर्थ रिस्क टेकिंग है, वर्थ रिस्क टेकिंग है? तो हम क्या करेंगे वर्थ रिस्क टेकिंग के लिए, हम इसका नेक्स्ट टाइम फ्रेम देखेंगे मंथली। अगर आप मंथली देखोगे तो मंथली कितना अच्छा एक फॉर्मेशन बना हुआ है, एक तो डब्ल्यू पैटर्न बना हुआ है और यहाँ से ये ब्रेकआउट है दिया हुआ है। हो सकता है एक रिटेस्ट आए, फिर रिटेस्ट के बाद अच्छा खासा जाए, एक आध हफ्ता रिटेस्ट आए, जो मुझे ऐसा लगता है। तो अभी ऑलरेडी ये 80 से ऊपर है। अब हम यहाँ देखते हैं इनका ट्रेंड क्या है, महीने, महीने का ट्रेंड क्या है। तो यहाँ महीने का ट्रेंड देख लो आप, तो ये रहा महीने का ट्रेंड। अगर यहाँ किसी ने लिया होता इस सपोर्ट पे तो यहाँ पे ये रेजिस्टेंस पे एग्जिट हुआ होता, तो यहाँ से यहाँ तक का अगर हम प्रॉफिट कैलकुलेट करें तो यहाँ से यहाँ तक का प्रॉफिट कितना है, ऑलमोस्ट 177% है। कितने महीनों में, 18 महीनों में 177% का प्रॉफिट है। सो सेम फॉर्मेशन हमारा यहाँ बन रहा है, 50 मूविंग एवरेज ऊपर, 20 मूविंग एवरेज ऊपर, 50 नीचे, और यहाँ पे एक पोजीशन बना और यहाँ तक हम चांस कर रहे हैं आने वाले 2-4 महीनों में कम से कम यहाँ तक तो टच करेगा। तो अगर वहां तक टच करता है तो हम कितने परसेंट का प्रॉफिट एक्सपेक्ट कर पा रहे हैं आईटी में, लगभग 32-33% का प्रॉफिट ये रेजिस्टेंस जो है वहां पे हम एक्सपेक्ट कर पा रहे हैं। और ये भी ऊपर है और आरएसआई आप देखो 71 से ऊपर है। तो आप अगर मंथली हैं, लॉन्ग टर्म वाले हैं तो आप बिल्कुल पोजीशन बना सकते हैं, और अगर आप थोड़ा इंतजार करना चाहते हैं तो आप इसमें थोड़ा सा करेक्शन का इंतजार कीजिए। आपको डेली बेसिस के करेक्शन पे इंतजार करना है। यहाँ देखिए डेली बेसिस पे भी करेक्शन हो रहा है, तो डेली बेसिस अगर हम लगा लें तो ये रहा डेली बेसिस निफ्टी आईटी. तो अभी आपको खरीदना कब है, अभी आप इंतजार करो स्टॉक के ऐसा ही नीचे आए, ये नीचे आए, फिर इस तरीके का फॉर्म, हमारा फॉर्मेशन बनाए। हो सकता है कहीं यहाँ पे सपोर्ट आके लेगा, तो सपोर्ट अगर लेता है तो यहाँ पे कुछ थोड़ा सा फॉर्मेशन, आप थोड़ा सा पार्टिसिपेट करो। उसके बाद वीकली आप यहाँ लगा लो और ये भी वीकली लगा लो। तो अगर वीकली यहाँ आप देखोगे तो ऑलरेडी ये शैडो आ रहा है, यानी ओवरबॉट हो चुका है। हो सकता है वीकली करेक्शन हो, तो करेक्शन जैसे ही होता है तो आप एक आध वीक इंतजार भी कर सकते हो। करेक्शन होता है तो इंतजार करो, क्योंकि ऑलरेडी 100 वीक के रेजिस्टेंस पे है। हो सकता है करेक्शन हो और ये मूविंग एवरेज यहाँ है तो पैंतीस हजार पे आए, पैंतीस हजार से वापस जाए। तो इस हिसाब से आपको प्लान करना है, इस हिसाब से आपको एनालिसिस करनी है सारे SECTOR। अब यहाँ पे निकाल लो, अगर आप कहोगे कि ऑटो SECTOR कैसा परफॉर्म कर रहा है तो आप ऑटो SECTOR पे आ जाओ। तो ऑटो SECTOR देखो आप वीकली ऑलरेडी हाई है, हमें पोजीशन बनाना था तो कहाँ बनाना था, लगभग यहाँ कहीं बनाना था पोजीशन हमें। अगर हमको बनाते, बनाते हैं तो पोजीशन हमें यहाँ 6 नवंबर को बनाना था। अभी ऑल, अ, हाई पे चल रहा है स्टॉकिस्टिक आरएसआई, नीचे आने दो तब हम पोजीशन बनाएंगे। अगर हम मंथली इसमें देखें, मंथली क्या कह रहा है, मंथली भी ऑलरेडी, अ, 100 है, ओवर परसेंट बॉट है, तो थोड़ा सा नीचे आने दो, थोड़ा सा करेक्शन मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, करेक्शन आएगा फिर से पोजीशन बनाएंगे। तो इस हिसाब से आपको अपना एनालिसिस करना है। तो कौन सा अभी बढ़िया चल रहा है आपको यहाँ पे आप लगा लो, यहाँ पे कर्सर ले लो, ये पीएससी हो गया, पीएसयू बैंक हो गया, आप यहाँ देखो यहाँ पीएसयू बैंक हो गया, ये हो गया मीडिया, मीडिया भी वीकली अभी नीचे आ रहा है, तो अभी क्या करना है, इंतजार करना है। ये हो गया मेटल, मेटल भी अभी नीचे आ रहा है, देखो नीचे आ रहा है, दो ऑलरेडी है कि नाचे का कैंडल बना हुआ है, इंतजार करो कि ग्रीन कैंडल बने। अगर मेटल में पोजीशन बनाते हैं, कहाँ बनाते हैं, 6 नवंबर को बनाते हैं मेटल में पोजीशन, तो 6 नवंबर को बनाने, बनाने लायक था पोजीशन। यहाँ हम चले जाते हैं और यहाँ एक एक करके हम देखते हैं वीकली बेसिस पे कौन सा आ, अच्छा है जो हम वीकली बेसिस। तो ये हो गया PSU bank. So PSU bank अभी नहीं है। वीकली बेसिस पे मीडिया भी गिर रहा है, देखो मीडिया भी गिर रहा है। पीएस मेटल देखें तो मेटल में भी अभी रेड कैंडल बना हुआ है, अभी इंतजार करना है, ये नीचे आने देना है। जैसे ही नीचे आएगा, नीचे से 20 की तरफ फॉर्मेशन बनाएगा, तब हमारा पोजीशन कहीं बनता है। तो यहाँ बनाने लायक था पोजीशन, यहाँ पे कहीं, ठीक है। तो इस हिसाब को अपन एनालिसिस करना है। एनर्जी देखो आप, एनर्जी ऑलरेडी हाई पे चल रहा है, 100% बॉट है, इंतजार करना है। निफ्टी जूनियर देखो ऑलरेडी हाई चल रहा है। रियल्टी देखो, रियल्टी में अभी देखो नीचे अभी गिरने का फॉर्मेशन बनाया हुआ है, तो सारे रियल्टी के stocks गिर रहे होंगे। अगर, अगर हम देखें, मान लो हमने देखा यहाँ ये मेटल, मेटल गिर रहा है, तो आप मेटल के कंपनी में चले जाओ। ये देखो निफ्टी मेटल, अब यहाँ देखो सब आ, कोई 3% से गिरा है, अब सबका फॉर्मेशन ये होगा। अब यहाँ देखो ये नीचे आया, टाटा स्टील का क्या पोजीशन है, टाटा स्टील भी वीकली गिर रहा है। जेएसडब्ल्यू स्टील का क्या पोजीशन है, जेएसडब्ल्यू स्टील भी देखो वीकली गिर रहा है, 3 हफ्तों से लगातार गिरा है। वेदांता का क्या है, ये भी स्टील इंडस्ट्री में, ये भी ऑल, ऑल टाइम हाई है, ये गिर रहे हैं, ठीक है।
जीएसएल क्या है, ये भी अभी देखो गिर रहा है। तो मेटल अगर गिरेगा तो यानी सब सारे मेटल की कंपनियां गिरेंगी, तो उस हिसाब से आपको प्लान करना है। अगर यहाँ देखें हम सेक्टर इंडाइसेस हो गया, तो अभी हमने देखा मीडिया का क्या पोजीशन है। देखो मीडिया गिर रहा है तो मीडिया के कौन से हैं, तो ये आ गया हमारे पास निफ्टी मीडिया, मेटल हो गया, एफएमसीजी हो गया, ये निफ्टी मीडिया हो गया। तो निफ्टी मीडिया में कौन से stocks हैं जो बेहतरीन, जील देखो, जील देखो कितना गिरा है, निफ्टी मीडिया गिर रहा है तो यानी जील कंपनी भी गिरी। सन टीवी देखो क्या कह रहा है, सन टीवी भी पिछले दो हफ्तों से गिर रहा है। नेटवर्क 18 देखो, नेटवर्क 18 में अभी पॉजिटिवनेस है ऑलरेडी और 100 ऊपर है, तो हो सकता है यहाँ एक करेक्शन हो। दिस टीवी देखो, दिस टीवी भी गिर रहा है वीकली, गिरने दो, इस तरीके का फॉर्मेशन बनाने दो, कहीं यहाँ कहीं लेने लायक था। तो इस तरीके से आपको एनालिसिस करना और इससे रिलेटेड आपको कुछ stocks ले लेना है। अब डीपी ये कॉर्पोरेशन देखो ये अच्छा है, यहाँ देखो वीकली हो रहा है, लेकिन निफ्टी आई निफ्टी मीडिया गिर रहा है, तो आपको इंतजार करना है कि निफ्टी मीडिया हमारा इंडाइसेस सही हो, फिर इसमें आप पोजीशन बनाओ, या तो एक रिस्क लेके पोजीशन बनाओ, सेफ साइड ले, लेके पोजीशन बनाओ। तो इस हिसाब से आपको सोचना है। तो हम आ जाते हैं सेक्टर इंडाइसेस पे और हम आ जाते हैं रियलिटी पे। तो रियल एस्टेट स्टेट के भी गिर रहे हैं, इंफ्रा के ऑलरेडी ऑल टाइम हाई पे है, तो हमें थोड़ा सा इंतजार करना है। पीएससी क्या हो गया, पीएसयू कंपनीज हैं, ये करना है। अब ये वीकली है क्या, ये वर्थ रिस्क टेकिंग है, मंथली आप देख लो, मंथली भी ऑलरेडी ऑल टाइम हाई है। तो इस हिसाब से आपको एनालिसिस करना है। अगर हम ऑटो में जाते हैं तो ऑटो भी ऑल टाइम हाई है, यहाँ देखो जा रहा है। मंथली अगर देखें तो मंथली भी अभी हंड्रेड परसेंट ओवर बॉट है, तो हो सकता है गिर सकता है, करेक्शन आ सकता है। तो प्रॉपर तरीके से स्टॉप लॉस लगा के करो। C N X hundred top hundred companies का देखो अभी यहाँ पे आ, पिछले वीक ही हाई बना था, अभी यहाँ पे नीचे गिर रहा है। क्या ये वर्थ रिस्क टेकिंग है? मंथली देखो, मंथली देखो ऑलरेडी ये ऊपर की तरफ है, भग रहा है, तो छोटा सा करेक्शन आ सकता है यहाँ। तो इस हिसाब से आपको सोचना है। सर्विस इंडस्ट्री देखो वीकली गिर रहा है। आईटी देखो, आईटी के क्या हाल है, आईटी गिर रहा है। आईटी का अगर हम मंथली देखें तो मंथली थोड़ा सा चांस है यहाँ पे, यहाँ तक इसको टच करने का, थ्री नाइन थ्री सिक्स फोर, ठीक है। प्राइवेट बैंक देखो, प्राइवेट बैंक देखो मंथली ठीक है, अच्छा फॉर्मेशन है, लेकिन वीकली देखो क्या वीकली है, वीकली देखो नीचे गिर रहा है, तो इंतजार करो कि वीकली करेक्शन अच्छा हो। तो इस तरीके से आपको एनालिसिस करना है। मैंने ऑलमोस्ट हर एक stocks आपको बता दिया। एफएमसीजी भी नीचे गिर रहा है, लेने लायक कहाँ था, यहाँ कहीं लेने लायक था बावन हजार पाँच सौ बासठ पे, तो यहाँ अगर आप लेते तो सारे एफएमसीजी कंपनी भगते हैं। तो आप देखो यहाँ पे ये इंडाइसेस बता रहा है कहाँ लेने लायक था, लगभग 6 नवंबर 2023 को लेने लायक था। तो हम एफएमसीजी की सारी कंपनियां देखते हैं कि 6 नवंबर को कहाँ था, तो 6 नवंबर को डाबर देखो, डाबर कहाँ था 6 नवंबर को, तो अक्टूबर ये हो गया 6 नवंबर। 6 नवंबर को यहाँ डाबर 540 पे था, अब ये 80 से ऊपर गया तो लगभग 572। यहाँ पे गोदरेज देखो, गोदरेज 6 नवंबर को कहाँ था, अक्टूबर 6 नवंबर यहाँ पे था गोदरेज 1030 पे। अगर यहाँ लिए होते तो अभी 1030 से 1230 प्रॉफिट बनाए होते। को, कोलपाल 6 नवंबर को कहाँ था, अक्टूबर 6 नवंबर को लगभग यहाँ था, कितने पे था, इक्कीस सौ उनचास पे। अभी मार्केट प्राइस कितना है, चौबीस सौ नवासी चल रहा है। तो इस हिसाब से आपको सेक्टर वाइज करना है और आपको पता चल जाएगा। आप यहाँ देखोगे तो यहाँ आपको पता चल गया कि भाई साहब ये तो एफएमसीजी का सेक्टर चल रहा है। अभी हमें पता था कि आईटी का सेक्टर चला, आईटी का, आईटी का सेक्टर चलने वाला है, इसलिए हमने आईटी के म्यूचुअल फंड में भी बनाया था पोजीशन और हमें ऑलमोस्ट उसमें 20-21% का परसेंटेज है, तो हमने यहाँ कहीं पोजीशन बनाया था। तो देखो हमें पता था जून, जून में हम एनालिसिस कर रहे थे कि हमें पता था कि जून में, जून से यहाँ पे एक हम पोजीशन बनाते हैं। ये हमारे तीनों स्ट्रैटेजी मैच हुआ था, 50 मूविंग एवरेज ऊपर था और ये 20 से 80 की तरफ जाता स्टॉक से 50 से ऊपर, तो हमने यहाँ पे निफ्टी आईटी में पोजीशन बना लिया था म्यूचुअल फंड में, और आज हमें 20 से 20% का रिटर्न है म्यूचुअल, म्यूचुअल फंड में। अगर आप यहाँ से यहाँ तक क्लिक करोगे तो लगभग देखो 26-27% का रिटर्न यहाँ दिखा रहा है आपको, 28% का दिखा रहा है कि अभी तक अगर आपने वहां पोजीशन बनाया होता तो 28% का रिटर्न है। हमारे पास 21 से 22% का रिटर्न है। म्यूचुअल फंड की मैं बात कर रहा हूं, अगर stocks में आप करोगे तो stocks में बहुत ज्यादा होगा। तो इस हिसाब से आपको सोचना है, इस हिसाब से आपको एनालिसिस करना है। तो अगर मैं, ये हमने देखा कि दिस वन मंथली है, मंथली हम 1 जून को पोजीशन बनाए होते हैं। अगर हम वीकली देख लें तो वीकली हमें कब पोजीशन यहाँ बनाना था निफ्टी आईटी में, वीकली आप देखोगे तो लगभग यहाँ कहीं पोजीशन बनाना था 13 नवंबर को। तो अब हम निफ्टी आईटी में चले जाते हैं और देखते हैं 13 नवंबर में सारे stocks कहाँ थे। तो निफ्टी आ जाइए और सबसे अपना फेवरेट स्टॉक उठा लीजिए, विप्रो या इन्फोसिस। तो विप्रो उठा लीजिए। तो 13 नवंबर को देखिए यहाँ विप्रो कितने पे चला था, 399 पे चला था। आंख बंद करके आप उठाते हैं और यहाँ देखिए 1399 से 529 तक गया। टेक महिंद्रा आप देखो कहाँ था, लगभग यहाँ था 13 नवंबर को। हमारा तीनों स्ट्रैटेजी मैच हो रही थी। अब यहाँ उठा लिए होते हैं आप 1214 पे, तो आज 1416 पे आप बिक रहे होते हैं। इन, इन्फी कीजिए, इन्फोसिस, इन्फोसिस आप देखिए 1453 और आज कितना चला 1680। तो इस तरीके से आपको एनालिसिस करना है, सीखना है, इंडिपेंडेंट बनिए मार्केट में, किसी के ऊपर डिपेंड रहने की जरूरत नहीं है, किसी के टिप्स को फॉलो, फॉलो करने की जरूरत नहीं है। आप खुद ये सारे सेक्टर्स निकालिए, एनालिसिस कीजिए। हो सकता है ये वीडियो लंबी हो, बट मेरा मकसद यही है आपको इंडिपेंडेंट बनाना मार्केट में, ताकि आप खुद एनालिसिस कर सके, खुद रिस्क मैनेजमेंट कर सके। बाकी Saturn Capital है आपको हेल्प करने के लिए, कभी भी आप हमारी वेबसाइट पे चले जाइए Saturn Capital dot in, हमारी वेबसाइट है, यहाँ से ब्लॉग्स भी पढ़ सकते हैं, आप हमारे सर्विसेज में जाके हमारे परफॉर्मेंस भी देख सकते हैं कि क्या परफॉर्मेंस है। हम स्विंग पकड़ते हैं, स्विंग में हम प्रॉफिट करते हैं, वीकली हमारा टारगेट होता है वीकली प्रॉफिट का, तो वीकली यहाँ प्रॉफिट भी अपडेट है। किसी वीक हम पचास हज़ार के प्रॉफिट में हैं, किसी वीक हम बारह सौ चालीस के लॉस में हैं, किसी वीक हम बारह हज़ार के प्रॉफिट में हैं, किसी वीक हम तैंतीस हज़ार के प्रॉफिट में हैं। तो हमारा कोशिश होता है कि हम वीकली प्रॉफिट लेकर निकलते रहें और आप हमें हेल्प कर सकते हैं डीमेट अकाउंट ओपन करके, जहां पे आपको फ्री कोर्स मिलेगा। ये सारे फ्री कोर्स हैं। Stock market का बेसिक अगर आपको नहीं आता है, एबीसी नहीं आता है, सिस्टमेटिक वे से यहाँ पे है, इसको आप फॉर्म फिल कीजिए, हमारी टीम आपको कांटेक्ट करेगी, हम आपको कोर्स प्रोवाइड करेंगे, हैंड होल्डिंग करेंगे मार्केट में ताकि आपको डर ना लगे। टेक्निकल एनालिसिस के बारे में बताएंगे, कैसे टेक्निकली आपको एनालाइज किया जाता है हर एक stocks का, फंडामेंटली कैसे stocks को एनालाइज किया जाता है। उसके बाद जब प्रॉफिट आ जाए तो प्रॉफिट से फिर आप ऑप्शंस में रिस्क ले सकते हो। अगर आपके कभी भी कैपिटल को नहीं खोना है, कैपिटल आपके सोने की मुर्गी है, उसको कभी नहीं काटिए। जो अंडा दे दिए, जो प्रॉफिट आ रहा है उससे आपको रिस्क लेना हो तो रिस्क लीजिए, फन करिए। सो होप आपको ये चीजें समझ में आई होंगी, पसंद आया होगा। ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी आप हमारी यहाँ देख सकते हैं, जो हमारी स्विंग की ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी है, यहाँ पे आपको मिल जाएंगी हमारे वीडियोस। और प्लीज कीप सपोर्टिंग अस, ताकि हम ऐसे कंटेंट आपके सामने ले आए, ताकि आपको एक वैल्यू मिले हमारे कंटेंट से, आपको कुछ सीखने को मिले इस मार्केट में। चलिए मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, लेते हैं तब तक इजाजत। Keep learning and keep earning with Saturn Capital.